नमस्कार दोस्तों मेरा नाम में विमल सिंग बाला जी श्ठरी अड़ा में आपका स्वागत है सुपर टेट 2021 के लिए और साथी साथ यूपी टेट 2021 के लिए सायूंक तरूप से हम आपको प्रेक्टिस इट करा रहे हैं जो ये पैटर्न है वो आपका सुपर टेट 2021 का है जिसके अंतरगत इसे पहले हमने जो प्रसन थे 30 प्रसन परागड़ा सामाजिक अध्यान बालमनो विज्ञान सिक्छड कॉसल वो सभी 30 प्रसन साइड माई बटन में पिछला वला वीडियो इसे पहले के प्रसन आपको मिल ज आतरा पर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी ने वहां रूपे कार्ड जो है वो लांच किया UAE में भूटान में नेपाल में बागलादेश में इस प्रकार से चार आप्शन है बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा और ये भी काफी चर्चा में रहा था तो ये सारी चीजे आप ये मत सोचिए कि जो करेंट अफेर है एकदम आपको लेटेश्ट की देखने को मिलेगी ऐसे बैक की लगबख 2020 की देखने को मिलेगी क्योंकि पेपर आपका 2021 में होगा ये मत सोचिए कि 2021 जश्ट एक दो दिन महिना पहले लगबख आप सोचेंगे कि जनवरी से लेकर के करेंट 2021 के आएगी तो ऐसा नहीं 2020 की करेंट भी आईगी तो ये सब 2020 की करेंट है आपकी तो चार अप्षन में अंसर की बात करते हैं तो भूटान आपका जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि भूटान जो है उसके प्र प्रदान मंतरी एं और जो भारती प्रदान मंतरी है नरेथ मोधी उन्होंने जो है सेंट रूप से वीडियो काउन्फरेंसिंग के माध्यम से जो रूपे कार्ड है ये लांच किया था अब इससे फाइदा क्या हुआ इससे फाइदा ये हुआ कि भूटान के जो नागरिक हैं वो भारत में रूपे नेटवर्क का यूज़ जो है वो कर सकते हैं लाब जो है उठा सकते हैं ये इससे जो है वो चेंज आया था 102 प्रसन कहा रहा है कि भारत ने किस देश के साथ चक्रत्रतिय पंडुबी हेतु समझाता जो है वो किया अमेरिका, फ्रांस, रूस या इजराहिल चार उप्षन है बताना है कौन सा सही होगा चार उप्षन में बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा बात कर लेते हैं चलिए अंसर की तो बिल्कुल आपका उप्षन है आपर रूस जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा देखिए समझिए भारत है और जो रूस है इसके बीच समझाता हुआ था और इसे हम चक्र जो त्रतिय है ये हम भारत में नाम से जानते हैं परन्तु वैसे नाम है इसका अकुला स्रेडी पंडुबी तो अकुला स्रेडी पंडुबी के लिए एक समझाता जो है वो हस्ताक च्रित हुआ था और ये जो समझाता था इसकी रासी थी 3.3 अरब अमेरिकी डॉलर तो इतना जादा बड़ा समझाता था इसलिए इंपॉर्टन्ट है और समझाता है कि अनुसार जो रूस है ये जो है भारत को अकुला स्रेडी की जो पंडुबी है जिसे भारत में चक्रत्रतिये कहते हैं तो अकुला स्रेडी की पंडुबी भारतिये नौसेना को ये वर्ज 2025 में जो है वो देगा अभी 2020 चल दा है 21 आने वाला है तो 2025 में जो है ये देगा और भारत में इसे चक्रत्रतिये के नाम से जो है वो जाना जाता है 103 प्रसंद कहरा है कि विस्व विरासत समीती में कितने जो है वो देश हैं 18 है 21 है 25 है 27 है चार उप्शन है बताना है कौन सा आपको कि सही होगा तो आप्शन ए भी जिडी में से बात करते हैं चलिए अंसर की आपने सोच अवश्लिया होगा तो आपका आप्शन भी वाला 21 जो है आपका विल्कुल सही हो जाएगा विस्व विरासत समीती कहे लिजे विस्व धरोहर समीती कहे लिजे हर साल एक बार जो है वो मिलती है और समीती में जो है सयुप्त राष्ट महासावाद जो है उसके द्वारा चुने गए 21 सदस राज्यों के प्रिथिनिती जो है वो सामिल होते हैं 21 आपका यहाँ पर विल्कुल सही हो जाएगा 104 प्रस्ट कह रहा है कि किस राज्यों ने 2020 को Artificial Intelligence वर्स घोसित किया है तथा जो टेक कंपनिया है उनके साथ Artificial Intelligence के छेतर में अनुसंधान के लिए एक M.O.U. पर हस्ताक्षर भी किया है तो किसने टेक्स रेडिव के छेतर में जो है यह योगदान किया है या यह वर्क किया है यह आपको जो है वो बताना है और M.O.U. क्या होता है Memorandum of Understanding जैसे हम देखते नहीं कि हमारे और किसी दूसरे के बीच जो है कोई बात पकी होई कि जैसे 2025 में भी मैंने वो बताया तो एक हस्ताक्षर होता है कि हमारे भी समझोता हुआ है तो वही आपका M.O.U. है किस पर हस्ताक्षर किये चार उप्षन है तेलंगाना, करनाटक, उडिसा, असम तो आपका तेलंगाना, करनाटक, उडिसा, असम में से कौन सा सही होगा तो बिल्कुल आपका उप्षन पहला वाला तेलंगाना बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा तेलंगाना सरकार ने सन 2020 को Artificial Intelligence वर्स घोसित किया है और 2020 में तेलंगाना सरकार जो Artificial Intelligence है इससे सम्मंदित विभिन गतिविदियों का भी आयोजन करेगा ये भी उसने अपने जो statement है उसमें जो है वो कहा था 105 प्रसन कहा रहा है कि भारत ने किस देश को सोलर पार्क के निर्माण के लिए 75 मिलियन डॉलर की इस लाइन ओफ क्रेडिट जो है वो जारी किये एक एक प्रसन आपका बहुत महत्पूर है कोसिस कीजिएगा कि खाली आपर अंसर ना बताएगा यदि आपको नहीं आता है तो याद करते हुए भी चलिएगा तो बताएगे जल्दी से इजराइल, क्यूबा, पुर्टगाल, युएस से इन चारों आप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा तो आप्शन एभी चिटी में से कौन सा सही होगा इजराइल, क्यूबा, पुर्टगाल ये इससे अंसर की बात करते हैं तो क्यूबा आपका विल्गुल जो है वो सही हो जाएगा भारत ने जो है क्यूबा जो है इसको 75 मिलियन डॉलर की लाइन आफ क्रेडिट जारी किये है और इसके द्वारा जो क्यूबा है जो ये रासी है 75 मिलियन डॉलर इसको ही लेकर आपको ये याद रखना है कि अगले 5 वर्सों में 75 मेगावाट शमता के सोलर पार्क इस्थापित यहाँ पर किये जाएंगे 106 प्रसन कहा रहा है कि अमेरिकी स्पेस एजनसी नासा ने अपॉर्चिनिटी मिसन समाप्त होने की जानकारी दी ये मिसन किस ग्रह से समबंदित मिसन था चार ओप्षन है छुद्र ग्रह के समबंद से ब्रैस्पती ग्रह से समबंदित मंगल ग्रह से समबंदित या प्लूटो ग्रह से समबंदित बताना है आपको option ABCD में से कौन सा सही होगा option ABCD में से कौन सा सही होगा बात करते हैं answer की तो बिल्कुल बिल्कुल आपका option C वाला मंगल ग्रह जो है सम्मंदित है आपका और मंगल पर 2018 की जो ग्रही धूल थी भरी या धूल भरी जो आन्दी चली थी उसी के कारण जो opportunity mission है या इससे 10 जून को संपर्क समाप्थ हो गया था और 12 जून 2018 को या हाइबर नेसम में चला गया था और ये mission जो है इसी लिए समाप्थ होने की जानकारी दी गई थी तो यहीं आपका option C वाला जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा मंगल ग्रैसे समंदित है अगला प्रस नेक सो साथ देखते हैं कि निर्धन लोगों को निसुलक चिकितसा सहायता प्रदान करने के लिए किस राज सरकार ने आरोगिस रई योजना जो है वो launch की है तेलंगाना ने, उत्तर प्रदेश ने, गुजरात ने, आंदर प्रदेश ने चार option है बताना है आपको कौन सा सही होगा अच्छा प्रस ने पूछा गया है निर्धन लोगों को निसुलक चिकितसा जायता प्रदान करने के लिए किस ने जो है ये launch किया है तो फिर बात करते हैं answer की option ABCD में से तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, गुजरात या आंदर प्रदेश में आपका option D वाला यहाँ पर आंदर प्रदेश जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा आंदर प्रदेश सरकार ने जो है वो आरोग गिष्राई योजना जो है वो launch किये है और इन सभी चीजों की आपकी देखेंगे limit कोई है नहीं आप देखेंगे current affair की limit बहुत जादा है होती है तो क्या कोशिस किया करिए छोड़ा थोड़ा trick से चीजों को याद करने की कोशिस कीजे जैसे कि यहाँ पर देखेंगे आंद्र प्रदेश लिखा हुआ है तो आंद्र से आपको थोड़ा सा अंधा याद रतना है कि कोई व्यक्ति यादी अंधा है उसको नहीं पश दिखाई दे रहा है तो क्या होगा वो आरोग गिष्री यानि की रोग गिष्री जब भी पूचा जाएगा थोड़ा से आंद्र प्रदेश से आप जोड़ सकते हैं 108 प्रसन कहा रहा है कि हमालय देश नेपाल के पहले उपग्रे नेपाल सेट वन को किस देश से प्रच्छे पित किया गया भारत, चीन, फ्रांस या अमेरिका चारो अप्शन है बताना है आपको कौन सा सही होगा और वीडियो पसंद आए तो सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य करते रहेगा ताकि इसी प्रकार बैतरीन से बैतरीन प्रस्थ में आपको और आगे भी प्रेक्टेस कराता रहूं और शेयर भी अवश्य करते रहेगा और लोग भी जुड़ते रहें ताकि और ज्यादा इंट्रेस्ट आपका क्रियेट हो जितने ज्यादा लोग वीडियो देखते हैं उतना इंट्रेस्ट क्रियेट होगा लाइव टाइमिंग है, सामके 8 बजे वीडियो को देखने की, तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं, तो चली बात करते हैं, आपको लग रहा होगा कि हिमाले देश सम्थिंग टाइप से पूछा गया, तो भारत सही होगा, तो भारत नहीं सही है, अमेरिका आपक से लोगों और विज्ञानिकों के बीच उत्साहा भी देखने को मिला था, अगला एक सुन्नौ प्रस्न कह रहा है, इज ओफ डूइंग बिजनेस 2020 रिपोर्ट में भारत किस इस्थान पर है, इस प्रकार की रैंकिंग बहुत पूछी गई थी, सुपर्टेट का जो इससे प डूइंग बिजनेस 2020 में या 2020 रिपोर्ट में भारत किस इस्थान पर है, तो ऑप्षन एबीचिटी में से कौन सा सही होगा, चलिए बात करते हैं अंसर की तो आपका एवाला आपका ऑप्षन 63 वे बिलकुल सही होगा, ये आपका जो रिपोर्ट थी, ये कौन से नंबर की तो सत्रवी रिपोर्ट जो है वो थी, और साथी साथ वासिंग्टन इस्थित विस्व बैंक समूध और इसे जारी किया जाता है, और साथी साथ भारत की रैंकिंग 63 वे नंबर पे थी, और साथी साथ स्कोर जो है वो 71 जो है भारत को इसमें स्कोर जो है वो प्राप्त यह 71 क्या है, यह 71 नमबर है, जैसे क्या होता है? मैं आप से कह wanna, कि 100 नमबर पूरे decide कि गए गए हैं किसी भी चीज के लिए और इसमे अलग अलग आधार पर जैसे 10 नमबर किसी चीज के लिए हो गए, कि 10 नालिया वाँ की कैसी है, 10 नमबर वाँ की सडके कैसी है, तो टोटल 100 नमबर में से नमबर दिये जाते हैं, उसके बाद रैंकिंग जो है वो जारी की जाती है, 110 प्रस्ण कहा रहा है कि कौन सा देश यूरोपी ये आयोग 2050 कारवन न्यूटी लिटी समझाते का हिस्सा नहीं है, न्यूजिलेंड, पोलेंड, टेर्मार्क, फ्रांस, चार आप्शन है, बताना है, आपको कौन सा जो है, वो सही होगा, बात करते हैं अंसर की कौन सा सही होगा, तो बिल्कुल आपको ऑप्शन B, पोलेंड जो है वो बिल्कुल सही होगा, तो कौन सा देश यूरोपी ये यूग 2050 कारवन न्यूटिलिटी समझाते का हिस्सा नहीं है, तो पोलेंड नहीं है, यहाँ पर नहीं पूचा गया है, 111 प्रसन कहा रहा है कि क्रसी तकनीक के हस्तांत्रण के लिए ICAR ने किस संगठन के साथ समझाता किया है, भारती State Bank के साथ किया है कि Union Bank के साथ किया है या क्रसी मंतराले के साथ किया है या नाबार्ड के साथ किया है चार ओप्षन है बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा ICAR जो है इसके संदर में आपको इसकी Full Form बता होना चाहिए ICAR की Full Form होती है Indian Council of Agricultural Research यह आपका agriculture से संबंदित होता है तो अब आपको समझ में आ गया होगा यह बैंक आपकी नाबार्ड बैंक जो है option डी वाला जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा अब आपको नाबार्ड की भी full form पता होना चाहिए क्योंकि नाबार्ड की full form सही उपर ICR को आप समझ जाएंगे नाबार्ड की full form होती है नेशनल बैंक फॉर एग्रिकल्चर एन ए यहां से मैं डारेक्ट सौर्ट फॉर्म लिख देता हूँ एन ए बी ए आर डी फुल फॉर्म होती है नेशनल एग्रिकल्चर नहीं नेशनल बैंक फॉर एग्रिकल्चर एंड रूरल डबलेप्मेंट यह आपकी full form होती है और एग्रिकल्चर से संब्धित है इसलिए मैंने कहा कि आईसी यार की full form आपको पता होगी तो आप आसानी से और option पर नहीं जाएंगे यही आपका होगा क्रिसी मंतराले से ऐसा कोई लेना देना नहीं है डी option सही हो जाएगा और नाबाड की स्थापना कब हुई थी तो 12 जुलाई 1982 को हुई थी ये भी धान रखेगा पूचा जाता है चलिए देखते हैं हमारा अगला प्रसन 112 प्रसन कहा रहा है कि ट्रजपुल किस राज जी या केंदर सासित प्रदेश में बनाया जा रहा है जम्मु कस्मीर में लदाक में चंडीगड में या हिमाचल प्रदेश में बताना है आपको ऑप्शन ABCD में से कौन सा जो है वो सही होगा तो आपको ऑप्शन जम्मु कस्मीर लदाक चंडीगड हिमाचल प्रदेश में कौन सा सही होगा आपको ऑप्शन पहला वाला जम्मु कस्मीर जो है आपका विलकुल रही हो जाएगा अ प्रांस और मौरिसस के भी चल रहा है या ब्रिटेन तथा मौरिसस के भी चल रहा है या ब्रिटेन तथा इस्पेन के भी चल रहा है तो चलिए बात करते हैं फिर अंसर की option ABCD में से कौन सा सही होगा तो C वाला आपका option ब्रिटेन तथा मौरिसस जो है आपका सही हो जाएगा इस प्रकार की अंतरराश्टी करेंट अफिर भी आपको देखने को जो है वो मिलती है तो ध्यान लखिएगा इन दोनों के बीच चागोस द्यूप समू विवाद जो है वो चल दा है यानि चट्चा मेरा है देखते हैं हमार आगला प्रसन 114 इंडिया स्किल्स रिपोर्ड दो कौन सा सही होगा ओप्शन ABCD में से बताना है कि इंडिया स्किल्स रिपोर्ड 2019 रोजगाल हासिल करने की चमता में पहले स्थान पर कौन सा राज है चली बात कर लेते हैं अंसर की ओप्शन ABCD में से कौन सा सही होगा तो बिलकुल आपको ओप्शन D वाला माहराष्ट जो है बिलकुल सही होगा तो पहले स्थान पर कौन सा राज रहा है माहराष्ट जो है वो रहा है कौन सी रिपोर्ट 2019 भी इसकी रिपोर्ट है एक सो पंदरा प्रसन कहा रहा है कि किस देश दारा 2019 में विस्व के पहले 5G को लाउंच करने की घोशना की गई है दक्षिड कोरिया ज पाँ चीन तैवान 5G को लेकर पूछा गया प्रसन और काफी चर्चा में रहा है चार आप्षन है बताना है आपको कौन सा सही होगा उप्षण ABCD में से कौन सा सही होगा याद रखेगा ये प्रसन आपका बिलकुल आपका A अप्षन दक्षिड कोरिया बिलकुल सही हो जाそう ध्यान रखेगा 5G सेवा शुरू करने को लेकर जो अलग-अलग कंट्री थी उनमें जो दक्षिड को लिया है उसने सबसे पहले बाजी मारी है और यही जो है इसमें गोश्राफी जो है वो की थी देखते हैं हमारा अगला प्रसन 116 कि किसके द्वारा जारी विस्व के टॉप 20 निर्डायक लोगों की सूची में कनहिया कुमार और प्रसांत किशोर को स्थान मिला है फॉर्चुनर, युनेस्को, फोब्स या वर्ल्ड बैंक चार आप्षन में बताना है आपको कौन सा सही हो सही होगा बात करते हैं अंसर की तो आपका ओप्षन वाला फोब्स जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा फोब्स की जो सूची है टॉप 20 निर्डायक लोगों में उसमें इन्हें स्थान जो है वो दिया गया था 117 प्रसन है आपका कि बॉलीवुड का कौन सा एक्टर बॉक सल्वान का अंचार उप्षन में बताना है आपको कौन सा सही होगा और काफी ये चर्चा में हमें सही रहते हैं और आप जानते हैं ऑप्षन ABCD में से बीवाला आपका उप्षन अक्षे कुमार जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा सबसे ज़्यादा कमाई के इन मामले में भी नी का नाम दिकतर देखने को मिलता है एक सवाट प्रसंद कह रहा है कि भारत में टीका करण को बढ़ावा देने के लिए किसने इंद्र धनुस मिसन के दूसरे चरण की सुरुवात जो है वो की है इंद्र धनुस मिसन के संदर में पूछा गया है नीती आयोग योजना निर्वाचन ऐयोक केंद्र सरकार इस प्रकार से चौर आप्शन है बताना है आपको कौन सा सही होगा चली बात करते हैं और वौशन सरे वाला वैंके इंद्र सरकार विलकल सही हो जाएका तो टीका क्रण को बढ़ावा देने के लिए जो इंदर दिनुस मिसन है इसके दूसे चण की शुरुवात केंदर सरकार में जो है वो की है टीका क्रण से सम्मंदित है आपका इंदर दिनुस मिसन 119% कहा रहा है कि दक्षड ATI जो साहित है उसके लिए किसे 2019 के DSC पुरसकार जो है उसे सम्मानित किया गया है अमिताब बाक्ची अमिताब भटाचारे अमिताब बच्चन अमिताब फर्मा चार उप्षन है बताना है आपको कौन सा सही होगा तो आपका उप्षन ABCD में से अंसर की बात करते हैं तो बिल्कुल आपका उप्षन पहला वाला अमिताब बाक्ची जो है आपका सही हो जाएगा अमिताब बाक्ची जो है इनको तक्चिड ACI साहित जो है इसके लिए 2019 का DSC पुरसकार जो है वो पुरदान किया गया है और जो बाक्ची है इनको यह जो पुरसकार मिला है इनका उपन्याज था जिसका नाम था Half the night is gone Half the night is gone के लिए इनके पुरसकार दिया गया 120 प्रसन कहा रहा है किसने देश के सबसे भवे पार्क भारत वंदना पार्क का सिलान नयास किया यह भी आपका बहुत ही important question है चार option है जल्दी से बताईए कौन सा सही होगा अर्विंद केजरिवाल ने किया नरेंद मोदी जी ने किया अमिट साहद ने किया फ्यूस गोईल ने किया बताना है आपको option ABCD में से कौन सा सही होगा तो बात करतें चलिए answer की option ABCD में सबसे पहले ये भी समझे कि भारत वंदना पार्क है कहां पर सिलान नयास किया गया था है कहां तो आप कहेंगे दिल्ली में है और दिल्ली से देखकर आप अर्विंद केजरिवाल जी को टिक करके आएंगे तो गलत हो जाएगा अमित सहा जो है इनों ने जो है इसका सिलान नयास किया था सिलान नयास मतलब होता है जो चीज बनने जारी होती ना स्टार्टिंग में तो उसका एक उधगाटन के तौर पर की सिलान नयास हो गया फिर वो दिरे दिरे बनना स्टार्ट हो जाती है तो इसका जो लक्ष है भा 2022 का लक्ष रखा गया है कि 2022 तक बन जाएगा दिल्ली का भारत बंदना पार्क और इस पार्क पर कितने रुपए खर्च होंगे तो लगबग 524 करोड रुपए जो है वो खर्च होंगे और चर्चा में क्यों है क्योंकि ऐसा बता है जा रहा है कि देश का सबसे भव पार्क जो है ट्रिक लेने वाला पहला भारतिये गेंदबाज बन गया है चार उप्षन है मुहमद समी कुलदीप यादव दीपक चाहर जस्पीत बुमरा बदाना है आपको उप्षन एपीशिटी में से कौन सा सही होगा तो चलिए बात कर लेते हैं अंसर की उप्षन एपीशिटी मे गेंदबाज जो है इन्होंने 2019 में विसाखा पत्रनम में पिस्टिन डीज के खिलाब है ट्रिक बनाई थी और अरति publish है जिन्होंने है ट्रिक लगाई थी यहांपर दो घ्रिक कुछ आ गया तो चेतन सर्मा थे पहले भारतिये जन्होंने 31 अक्टूबर 1987 जो है इशको बंड में भारत की ओर से विकटो की हैट रिक जो है वो ली थी जेखता है हमारा आग्ला प्रस्ट अच्छा इस में भी गर्व तरीके से प्रस्ट जाए है गया है आप टेस्ट क bist पूछ जाता तो फ़द सिंग का नाम आता जनों सर डेविड एटन बुरो का चैन वर्थ 2019 के किस पूरस्कार के लिए किया गया है जवालाण नहरू पुरसकार इंदरा गांधी शांथी पूरसकार महत्मा गांधी पुरसकार या राचिव गांधी पूरसकार देखे परस्ठ में तो चैन पूछा गया अब अंसर की बात करते हैं तो आपका option B इंद्रा गांधी सांति पुरसकार हो जाएगा इंद्रा गांधी सांति पुरसकार जो है Sir David Attenbro जो है इनका नाम ध्यान रखेगा इनको जो है वो दिया गया है और ये जो है जो डेविड जी है इन्हें Natural History Unit को लिखने और प्रस्तुत करने के लिए भी बहुत famous हैं जाना जाता है उसके लिए पुरसकार की बात करें इंद्रा गांधी जो सांति पुरसकार है इसकी तो ये सांति निरस्त्री करन और विकास के लिए प्रदान किया जाता है और इसका नाम पुर्व प्रदान मंत्री जो इंद्रा गांधी जी थी उनके नाम पर जो है वो रखा गया है और इसे इंद्रा लाख रूपय जो है इसमें पुरसकार जो है वो की जो धन्रास ही है वो दी जाती है एक 123 प्रस्न है 2019 में आई एफ एफ आई पुरसकार की स्वान जहनती का प्रतीक किसे माना जाना है अमिताप बच्चन फरहान अक्तर ममूटी रशनी कान चार आप्षन बताना है आपको कौन सा सही होगा तो चली बात कर लेते हैं अंसर की तो आप्षन एबी सीडी में से डी वाला आपको आप्षन रजनी कान जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा सूचना और प्रसाण मंत्री कौन है तो प्रकास जावेद करें आप सभी जानते हैं तो उन्होंने ही पचासवे भार प्रसकार से सम्मानित जो है वो किया गया और साती सा सौने जायनती का प्रतीक के रूप में भी माना जाना अगला प्रसन आपका है कि पाँचवा भारती अंतराश्टी विज्ञान महुत साव आई आई एफ एस एफ कहां जो है वो आयोजित किया गया था नई दिल्ली चेन्ने कोलकाता या मुंबई चार आप्चन है बताना है आपको कौन सा सही होगा बात करते हैं अंसर की तो किसान उर्वरक सहकारी लिमिटेड इफ को जो है उसका अध्यक्ष कौन है चार आप्चन में आपको चाटना है इफ को जो है इसका अध्यक्ष जो है वो कौन है बात करते हैं अंसर की आप्चन एपी सिरी में से तो सी वाला आपका आप्चन बी एस नकाई जो है यही जो है पर यहां पर ध्यान दीजे जो B है और यहां पर जो S लिखा है यह सौट फॉर्म लिखा हुआ है इनका पूरा नाम है बलविंदर सिंग नकाई समझे आप बलविंदर संग नकाई बलविंदर सिंग नकाई इनका पूरा नाम है तो 26 प्रसन कह रहा है कि दी पॉर फील्ड जाए हैं प्रीती रोनाए हैं या अनीता दिसाई है इस प्रकार से चौर आप्शन है बताना है आपको कौन सा सही होगा इजी तर प्रसन है तफ और फील्ड पुस्तक यदि आपने पड़ी है तो आप कह देंगे इस पश्च तोर पर माधुरी विजाई जो है इसके लेकक हैं 127 परसन आपका कह रहा है कि माधव पुर मेला टैस में मनाया जाता है असम में मडीपुर में गुजरात में राजिस्थान में आप्शन एबिशिटी में चार आप्शन में बताना है आपको कौन सा सही होगा कि माधव पुर मेला कहां मनाया जाता है तो चलिए बात करते हैं फिर answer की option ability में से कौन से सही होगा तो आप क्या कहेंगे गुजरात आपका विलकुल सही हो जाएगा और कब मनाया गया तो अपरेल माहा में आपका 2020 में इसे प्रस्तावित किया गया था मनाने के लिए और ट्रिक से भी जो हो सकते हैं माधवपूर में धावा लिखाओ ना धा मतलब होता है किसी पर आक्रमड बोलना आपने देखा होगा बहुत सी मूवी और इस टाइब के जो सीरियल बगाते हैं उसमें जब युद्ध होता है जो कहते है धावा आज थाइब से तो माधवपूर में जो धावा आ रहा है उससे आप समझे कि जब किसी पर धावा बोल है या प्यूस गोईल है चार आप्शन में बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा कर्मोदय गरंद के लेख़ग तो चलिए बात करते हैं फिर अंसर की आप्शन अबी सिटी में से कौन सा किया था और इन्होंने अपनी पुस्तक में अमिसा जो है उन्होंने प्रधानमत्री सिरी नरेंद मोदी जी के जीवन को भी साजा जो है वो किया है देखते हमारा अगला और इस वीडियो के लाश प्रस्न और इसके बाद एक प्रस्नम आप नोटिफिकेशन वैल है उसको अन अवश्य कर लिजेगा तबी तागी सारे जो नोटिफिकेशन है नए वीडियो को आपको मिलते रहें शेयर भी वीडियो को और लोग को वाटसैप फेस्बोक जहां भी आप सेयर कर सकते हूं कर दीजेगा ताकि और लोग भी प्रेक्टिस कर सकें टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिक्त मिल जाएगी डारेक्ट भी बाला जी स्टडी एड़ा सर्च करके आप टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं 7000 प्लस लोग वहाँ पर जुड़े हुए हैं और दूसरा तीसरा या चौथा चार ऑप्शन है पताना है कौन सा सही होगा तो ऑप्शन एभी सिटी में से बात करते हैं अंसर की तो ये आपका पहला ही संसकरण था पहली बार आयो जित हो रहा था खेलो इंडिया युनिवर्स्टी गेम इसका जो सुभारम था वो पीम नरेन मोधी जी उन्होंने वीडियो कानफरेंसिंग के जरिये किया था और भारती खेलों के लिए एतियासिक और क्रांती लाने वाला इसमें इसे बताया गया था तो आपका उप्शन पहला सही हो जाएगा याद रखेगा तो सभी प्रस्ण मारे तो समापत हुए अब एक प्रस् पूछते हैं तो इस वीडियो का आपके लिए प्रस्ण है जिसका अंसर आपको वीडियो के में कमेंड में बताना है प्रस्ण आपका क्या है कि पत्रकार दिवस जो है इसको किसकी याद में मनाया जाता है मदन मोहन मालविये लाला लाच पतराये बाल गंगा धरतिलक या ब सास्त्री जंबेकर औप्शन ABCD में से कौन सा सही होगा अपना अंसर वीडियो के मेन कमेंड में टाइप करके अवश्य बताईएगा तो देखते हैं कितने लोग जो है इसका अंसर सही बताते हैं 130 नंबर का ABCD में से कौन सा सही होगा इसी के साथ हमारे आज के सभी प्रसंस आपको होते हैं आसा अगरते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा तो तीस में से आपके कितने प्रसंस आही रहे अपना स्कोर भी वीडियो के मेन कमेंड में अवश्य बताईएगा तो आज कुर में इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा चैन झाल झाल ठाल जले करते हैं